करनाल जिला में करोना संक्रमन के केस लगातार भट रहे हैं जिसके चलते प्रशासन नियमों में और सक्ते करनी शुरू करती है अब जिले में किसी भी परकार के धार्मिक समाजिक रासनितिक कारेकरमों के आयोजनों से पहले आयोजकों को अनुमती लेनी होगी इस बारे में उपायुक्त निशान्त कुमार यादव का कहना है कि कोविड की गाइडलाइन के अनुसार मास्क सैनिटाइजर वद्दोगज की दूरी जरूरी है जो भी इन नियमों की अवहिला करेगा उनके खिलाफ कारेवाही की जाएगी ग्रामिन शेत्रों में धार्मिक समाजिक रासनितिक कारेकरमों के लिए सम्बंदित BDPO से अनुमती लेनी होगी और शेहरी शेत्र में नगराधिश से साधे कागज पर आवेदन करके अनुमती लेनी होगी उन्होंने कहा कि यदि कारेक्रम किसी हाल में है तो उसकी शमता 50% की होनी चाहिए 200 से जादा व्यक्तियों को एक जगा एकत्रित नहीं होने दिया जाएगा यदि बाहार कारेक्रम है तो उसके लिए 500 लोगों की अनुमती रहेगी कोवीड के सभी निर्देशों की अनुपानला करना सभी आयोजकों की जिम्मेदारी रहेगी यदि कहीं पर अंदेखी की गई तो आयोजकों के साथ बैंकिट होल या सभा के मालिकों के साथ डिजास्टर मैनेजमेंट की धारा 188 के तहत कारवाही की जाएगी इसकी चेकिंग के लिए जीले में 17 जूटी मजिस्टेट बनाए गए हैं सभी जूटी मजिस्टेट के साथ पूलिस बल तैनात रहेगा उन्होंने यह भी कहा कि अंतिम संसकार के समय भी 50 से ज़्यादा व्यक्ति शामिल नहीं किये जाएगी यदि ऐसा किया गया तो शिवपूरी के प्रभंदक के खिलाफ कारेवाही बनेगी DC ने कहा कि स्कूलों में इन्यमों का द्रिर्ता से पालन किया जा रहा है अभिवाबको की अनुमती से ही बच्चों को स्कूल में भेजा जा रहा है उन्होंने कहा कि बाजारों में भी दुकानों पर भीर बढ़ रहा है सभी दुकानदार मास्क रखे ग्रहाकों को मास्क दे यदि कोई दुकानदार अंदेखी करता है तो उसके खिलाफ़ी कारेवा ही की जाएगी उन्होंने कहा कि लोगों कि सुवीधा के लिए जीला में 1950 हेल्प डेस्क बनाई जाएगी उन्होंने कहा कि अब फिर कंटेन्मेंट जोन बनाई जा रही है NDRI में एक COVID Center बनाया गया है जैसे जैसे मामले आ रही है और COVID Center बनाये जाएंगे कोरोना की cases अब पूरे हरियाना में पूरे देश में बड़े हैं करणाल में भी अब highest cases आने शुरू हो गए हैं और लगबग डेली 200-200-300 के साथ के संख्या में करणाल में आ रहे हैं इसमें सरकार की तरफ से नई guidelines आई हैं और उन guidelines में ये mention है कि किस तरीके से gatherings को हम restrict करें तो कोई भी अगर कोई सामाजिक function है, धार्मिक function है, राजनेतिक function है, कोई sports event है, cultural program है, कुछ भी है हर किसी की permission जो है district magistrate से यानि DC office से लीजानी आउशक है उसके लिए CTM office में कोई भी सीधा करके अपनी application दे सकते हैं या DC office की हमारे यहां MA branch है, miscellaneous branch वहाँ जाकर के, कमरा नमबर 26 में जो बैठती है, वहाँ जाकर के उस branch में कोई दर्खास अपनी दे सकता है और नीचे जो help desk है, ground floor पे से कट्रेट की, वहाँ पे भी हमने एक प्रावधान किया है कि वहाँ भी अगर कोई अपनी दर्खास दे देगा, उसको हम कोशिश करेंगे एक या दो दिन में maximum process करेंगे कि उसमें पुलिस की सम्मंदित भी भाग की, नगर पाली का है, नगर निगम की या अगर ग्रामींड शेतर है तो सम्मंदित वीडियो की, उन सब की NOCs की requirement होगी, उसके बाद ही हम जो है कारेकरम करने की permission देंगे एक चीज तो मैं इसपष्ट करूँगी, कोई भी प्रोग्राम, चाहिए वो social हो, धार्मिक हो, religious हो, राजनितिक हो, cultural हो, sports का प्रोग्राम हो, बिना permission के लोगों की gathering ना की जाए और जहां तक जो permission दी जाएंगी, वो इस शर्थ पे, इस condition पी दी जाएंगी, कि अगर indoor program है, तो उसकी अगर indoor hall की शमता जितनी है, उसके 50% लोग ही उसमें आ सकते हों, और up to a maximum limit of 200, यानि indoor program में कोई hall कितना भी बढ़ा हो, 200 से जादा लोग तो वैसे भी allowed नहीं होंगे, औ अगर outdoor की में बात करों तो maximum 500 लोग इसमें अलाउट रहेंगे, और जो अंतिम संसकार हैं, funeral से हमां, 50 लोगों की gathering या जमावड़ी की आउशकता होगी, इसमें जितने भी ये जो restrictions हैं, इनको check करने के लिए हमने joint inspections teams बनाई हैं, तो हमने 17 joint inspection teams बनाई हैं, जिसमें हमरे duty magistrate, जो कि class one अधिकारी होंगे, और साथ में सम्मधित ऐसे चोग, उनकी duty लगी है, अगर कहीं भी इन नीमों की violation पाई जाती है, तो जो organizer है, जैसे उधान के तोर पे अगर कहीं शादी का फंक्शन या कोई और प्रोग्राम चलता हो पाया गया, तो जो organizer है, बैंकेट होले, उस जो घाट है, वो कारवाई का पात्र बनेगा, तो इस परकार से जहां भी इस तरी के violations पाई जाएंगी, वहां हम सकती से रहेगी, स्कूल्स को लेकर क्या रहेगी, स्कूल्स को लेकर लोग सवाल कुछ रहे हैं, कि छोटे बच्चों के फिस स्कूल कुले हैं, वहां भी 200 से 300 से 500 बच्चे जो हैं, वहां पर होते हैं, रिसेस में इकठे होते हैं, प्लेगराउंड में इकठे होते हैं, प्रेयर में इकठे होते हैं, तो उसके लिए क्या guidance रहेगी हैं, अभी तो सरकार की तरफ से स्कूल्स ओपन हैं, क्योंकि बोर्ड एग्जामिनेशन और बाकी क्ला सेहमती से बच्चे आ रहे हैं, और ये सारे प्रोटोकॉल्स को पालन करना आसान है, क्योंकि वो स्कूल इंजर्र डिसिप्लिन होता है, तो मुझे नहीं लगता है, स्कूल्स में हमें कई इसको एनफोर्स करने में दिक्कत आएगी, में समश्या जो सामाजी को धार्मी करनाल शहर में या इवन घरोंडा में और जो बाकी छोटे कस्बे हैं उन में भी, उसमें देखने को आया है कि दुकानों पे किसी भी तरह का जो प्रोटोकॉल फॉलो नहीं होता, तो मैं आगरे करूंगा सभी दुकानदर भाईयों से कि मास्क रो जरूर रखे हैं, अपने इसकार में कोई भी हमें आखरी मॉमेंट पे अगर इस तरह की इमर्जनसी आती है, तो कोई एक इंटिमेशन सुचना डाल करके और वो कर सकते हैं, बशर्ते हो अपने 50 की शर्थ उसमें पालन करें जिसे असंद है, संद 40-45 के मिटर दूर बढ़ जाता है, नीलो खेडी है, इस तरह की जगह से तो सर आना भी पॉसिबल नहीं है, क्या उनके लिए वहाँ पे कोई हल्प डेस्क राएगा है, बिल्कुल रस्पेक्टिव सब्डिविजन और SDM और सिमिलर गाउस्त है, है, तो हम एक दो और लोकेशन ढूंड रहे हैं, कुछ कोरोना पॉजिटिव पेशेंट्स इस तरह की लापरवाही करते मिले कि कोई जब हमारे हेल्थ की टीम उनके वहाँ पे गई तो बजार में गई हुए थे या बाकी लोगों से घुल मिल रहे थे, एक तो हमने अपाई प्राइवेट हॉस्पेटल में कुछ चार्जिस फिक्स है, सरकारी में फ्री हैं, एच फेक्टर पंतालिस से उपर तो लग रहा है, क्या उससे नीचे कि लोग भी लगवा सकती हैं? अभी तक तो जो सरकार की गाइडलाइन से हों 45 से उपर वाली है, और हमने प्राइवेट और गवर्मेंट मिला करके करीव 100 से उपर की साइट्स अवैलेबल करवाई हैं, पूरी तरह से फ्री है गवर्मेंट जगों पे, प्राइवेट जगों पर रेट्स फिक्स कर दिये और मेरा मानना है कि सभी को जो भी 45 साल से उपर उस कटेगरी में आते हैं उनको बिना किसी जिज़त के बिना किसी संकोच के वैक्सिनेशन कराना चाहिए अभी जस्ट पहला आज के वैक्सिनेशन की में फिगर देख रहा था लगोग साढ़े 5,000 लोगों ने आज क्योंकि उसमें पोर्टल में एंट्री होती है और उसमें एज़ प्रूफ और बाकी डोकुमेंट लगवा सकते हैं अभी के लिए जल्दी सरकार के द्वारा बाकी वर्गों के लिए भी साथ ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आप के लिए लेकर आए हैं खास मौका वो भी हर्याना सरकार की affordable housing योजना के साथ जिसके तहट आपको मिलेगी 6 लाक रुपे तक की सुविधाओं के रूप में सबसीडी जैसे की free parking, EDC, IDC free, club charges free और maintenance free और कोई hidden charges भी नहीं तो आज ही बिना देर किये अपने सपनों का घर बुग करें